दोस्तों आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं लैंडफॉर्म डेवलपमेंट में बेसिकली fluvial landform features को डिस्कस करेंगे। That overall landform development features में फ्लूवियल लैंडफॉर्म दैट इज वैसा लैंडफॉर्म जो क्या फ्लूवियल एजेंट के द्वारा दैट इज बारिश के द्वारा होता है, उन पर हम लोग आज फोकस करने की कोशिश करेंगे। नाउ शुरुआत करते हैं, स्टार्ट करते हैं। पहले तो समझने की कोशिश करते हैं दैट ये fluvial landform what is it all about, that कैसे ये fluvial landform in general start होता है। देखो मुझे पता है दैट आप लोगों में से सबको पता है, बहुत जनों को पता है। मैं इनिशियल मैं ऐसा सोच रहा हूँ दैट कुछ नहीं पता है आप लोगों को, राइट? वैसे ही मैं डिस्कस कर रहा हूँ। देखो fluvial landform में क्या होता है ना, स्पेसिफिकली सरफेस रन ऑफ जो है वो एक मेजर एजेंट है। बेसिकली क्या होता है, बारिश होती है, आपको पता है, राइट? जैसे ये पैच ऑफ लैंड का जैसा एक पिक्चर बनाया गया है ना, आपने भी आजू बाजू अपने घर के आजू बाजू देखा होगा, बारिशों के दिनों में क्या होता है, बहुत जब बारिश होती है ना तब जो है लैंड के ऊपर ही बहुत ज़्यादा पानी जम जाता है। अब वो पानी जो है ना वो निकल भी जाता है, कहीं पर जमा तो होता है बट सब जगह जमा नहीं होता। वो अल्टीमेटली जहां पर उसको थोड़ा भी स्लोप मिल जाता है, हल्का फुल्का ग्रेडियंट मिल जाता है ना, टटाक से निकल लेता है वो, <laughs> समझ रहे हो बेसिकली। तो क्या होता है, ओवरलैंड फ्लो होता है बेसिकली स्ट्रीम्स का। देखो in general surface run off और स्ट्रीम दोनों लेकिन आपस में अलग अलग है, राइट? जैसे सोचो आपने आ, हम लोगों ने डिस्कस किया है ना वाटरशेड डेवलपमेंट। वाटरशेड डेवलपमेंट में क्या होता है, बहुत सारे जो सोचो एक पहाड़ी है, राइट, है ना, तो यहाँ पे सोचो बारिश हुई, राइट, यहाँ पे भी बारिश हुई, यहाँ पर भी बारिश हुई, यहाँ पर भी बारिश हुई, ठीक है। क्या होता है ना, यहाँ से जो है सरफेस रन ऑफ होता है, है ना, ये सोचो मेन स्ट्रीम है, ठीक है, यहाँ से सरफेस रन ऑफ होकर अल्टीमेटली ये पानी जो है इस स्ट्रीम में मिल जाता है। सिमिलरली यहाँ पर भी जब बारिश होती है ना, वो भी पानी अल्टीमेटली जाके यह स्ट्रीम में मिल जाता है। सिमिलरली इस रीजन में भी अगर बारिश हो, जो हो गई तो वह जाकर अल्टीमेटली स्ट्रीम में मिल जाता है, या फिर ह्यूमन कुछ ऐसा कंस्ट्रक्शन करते हैं जिससे यह पानी प्रॉपर स्ट्रीम में मिल सके, इन पानियों को बर्बाद ना होने दिया जाए और प्रॉपरली चैनलाइज करके इस स्ट्रीम में उसको निर्वाह किया जा सके, राइट। तो देखो पहले क्या था, सरफेस रन ऑफ ही ना हो रहा था यार, यहाँ पे क्या हो रहा है, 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 सरफेस रन ऑफ हो रहा है। क्योंकि जब भी रेन वाटर अर्थ के सरफेस में रीच कर रहा है तो लैटरली, है ना, सोचो ये अगर पहाड़ी है या फिर कोई एक हिली रीजन है, तो अगर रेनफॉल यहाँ पे गिरा तो इसको यहाँ पे इधर स्लोप मिल गया तो वो इधर चला जाएगा, अगर रेनफॉल यहाँ पे गिरा उसको अगर इधर स्लोप मिल गया तो वो इधर गुरक जाएगा। समझ रहे हो बात, है ना। अब वही चीज बोला गया है दैट देखो जब रेनफॉल जब धरती में लगता है ना तो ग्राउंड सरफेस में लगने के बाद वह लैटरली डिफरेंट डायरेक्शन में स्प्रेड कर जाता है और उन उन डायरेक्शन में स्प्रेड करता है जिन जिधर उन्हें ग्रेडियंट दिखता है, राइट। और ये ग्रेडियंट जिधर भी दिखता है, जैसे इधर ग्रेडियंट दिख गया, इधर ग्रेडियंट, तो अल्टीमेटली वो एक स्ट्रीम बना लेता है, राइट। और यह स्ट्रीम ही बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सोजेनिक या फिर प्लेनेशन प्रोसेसेस को एक्टिवेट करता है। एक्सोजेनिक प्रोसेस क्या हुआ यार, ये fluvial erosion, aeolian erosion, karst जो है, ये सब क्या है? अल्टीमेटली ये सब एक्सोजेनिक प्रोसेस ही हैं, है ना, जिसके कारण वेरियस लैंडफॉर्म्स क्रिएट होती हैं। और यह तो हमारा टॉपिक ही है यार, है ना। तो क्योंकि सिलेबस में क्लियर टॉपिक मेंशन है, इसीलिए हम लोग इस चीज को प्रॉपरली डिस्कस कर रहे हैं। अब वही चीज बताया गया है दैट जब सरफेस रन ऑफ स्ट्रीम्स में कन्वर्ट हो जाता है, कब? जब या तो वो एक पर्टिकुलर ग्रेडियंट से बह रहा है, एक पर्टिकुलर हाइट से बह रहा है और एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में फ्लो करता हुआ दिख रहा है हमें, ठीक है, जैसे कि हमें यहां पर भी यह क्लियरली दिख रहा है, राइट। वही चीज देखो इन जनरल, जैसे हम लोगों ने पढ़ा ना दैट कैसे स्ट्रीम्स कहीं पर भी बहता है, वही अगर इंडिया का भी अब मैप अगर आप देख लेना तो आप क्लियरली समझ जाओगे। देखो ये पूरा रीजन क्या है, हिमालयन बेल्ट है। ये रीजन क्या है, ये रीजन अगर देखोगे ये क्या है, प्लेट्यू बेल्ट है, है ना। अब देखो ये प्लेट्यू है ओवरऑल, है ना, ये हिमालयाज है। क्या हमें दिख रहा है दैट हिमालय से जितने भी पानी आ रही है वो प्लेन्स के अलोंग इधर जाके इधर बह जा रही है, इधर भी सिमिलरली वही चीज हो रहा है, राइट। अब यहां पर भी तो बहुत सारे पानी है ना जो क्या क्रिएट होती है, जो क्या अल्टीमेटली इधर बहती है। क्यों? क्योंकि इसको इधर का स्लोप का ग्रेडियंट जो है ना उधर इधर है, ठीक है। क्योंकि ग्रेडियंट, ग्रेडियंट मतलब क्या होता है, ये स्लोप का, ये जो स्लोप है ना, सोचो इसको अगर स्लोप इधर ही मिल जाता तो ये इधर गड़गड़ा के चले जाती। इनफैक्ट बहुत समय जाती भी है, इसलिए तो नर्मदा और तापी रिवर बनती है ना, है ना, वो क्यों बन रही है, इसीलिए, है ना, क्योंकि उसको उधर आपको स्लोप मिल जा रहा है। बट इधर से ऐसे बहुत सारे रिवर है, जैसे सोन ले लो, केन ले लो, बेतवा ले लो, तो ये सब जो है ना अल्टीमेटली इस डायरेक्शन है और अल्टीमेटली इस डायरेक्शन में जाती है। ऐसे भी यहाँ पर भी बहुत सारे नदी है जो क्या बहती है जिनको स्लोप इस डायरेक्शन में मिलता है, इसीलिए वो बे ऑफ बंगाल में जाके गिरती है, समझ रहे हो। तो इसीलिए वही चीज, जब भी पानी को जिधर भी स्लोप मिले वो उधर ही गड़क जाएगा, समझ रहे हो बात। तो ये है। अच्छा, अब पानी को स्लोप मिला, मैं समझ गया दैट हाँ वो स्ट्रीम बना, वो स्ट्रीम बन के कि एक जगह से you know जा रहा है। अब वो जाते जाते क्या कुछ वर्क्स करेगा, क्या वो जियोलॉजिकल एक्टिविटी करेगा? अच्छा, जियोलॉजिकल एक्टिविटी तो जरूर करेगा, बट किस पर करेगा? ऑफ कोर्स जियो मटेरियल पे करेगा। और जियो मटेरियल क्या है? देखो जैसे स्ट्रीम बह रहा है, राइट, जैसे स्ट्रीम सोचो ये एक स्ट्रीम बना है, एक पानी का धार बह रहा है, राइट।
अब ये तो आप टॉप व्यू देख रहे हो ना जी, ये टॉप व्यू है इसका, ठीक है। अब इसको अगर आप साइड व्यू, इसका क्रॉस सेक्शन व्यू कर दो, यहां से इसको काट दो, ठीक है, तो कुछ ऐसा व्यू मिलेगा आपको, मिलेगा, है ना, जहां पर यह वाला पूरा जो है यह रिवर है, यह रिवर बैंक है, यह रिवर बेड है। क्लियरली दिख रहा है दोस्तों, है ना। तो यह देखो रिवर बेड हुआ, यह रिवर बैंक हुआ, दोनों साइड रिवर बैंक होता है, और यह मेन रिवर हुआ, है ना। तो जब मैंने बोला दैट ये जो फ्लूवियल प्रोसेस है, दैट इज कोई भी अगर स्ट्रीम बह रहा है तो वो अपने बहते हुए बहते बहुत सारे जियोलॉजिकल वर्क्स करता है, और वो जियोलॉजिकल वर्क क्या क्या होता है, या तो हाइड्रोलिक एक्शन होता है, या तो एट्रीशन होता है, या तो सोल्यूशन होता है, या तो एब्रेशन होता है। चलो एक एक करके अगर इसको मिटा दूं मैं तो प्रॉपरली और भी अच्छे तरीके से समझेंगे। जैसे कुछ कुछ डिस्कस करूँ, सोचो से फॉर एग्जाम्पल सोल्यूशन, है ना। सो सोचो आ, आपने जब कार्स्ट टोपोग्राफी पढ़ा था, हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था दैट कार्स्ट टोपोग्राफी में जो आ, मतलब टोपोग्राफिक फीचर्स को डिसॉल्व करके बहुत सारे you know features बनते हैं, जैसे केव्स बनते हैं, कैवर्न्स बनते हैं, पॉट होल्स, मतलब वेरियस फीचर्स बेसिकली हमें बनते हुए दिखते हैं, स्टैलेक्टाइट, स्टैलेग्माइट, है ना, sink hole, swallow holes, doline, है ना, उवालास, जोल्स, राइट। तो ये सब अगर हमें सब कुछ दिखते हैं तो वो कैसे दिखते हैं, क्योंकि वहां पर सोल्यूशन होता है। सिमिलरली जब भी पानी बहता है ना, तो सोचो यहाँ पे कोई बेडरॉक है, राइट, तो भले ही पानी का धार जो है इतना फास्ट नहीं है, है ना। देखो दो कंडीशन होता है, एक है हाइड्रोलिक एक्शन, एक होता है सोल्यूशन। यहां पे आप कंफ्यूज कर सकते हो। जो बेसिक डिफरेंस है हाइड्रोलिक एक्शन का, उसमें यह होता है दैट वाटर का बहुत ज्यादा करंट होता है, दैट इज बहुत तेज तरीके से जो है ना वाटर बह रहा है। अब अगर इतना फास्ट वाटर है ना, तो वाटर अपने साथ जो ये रॉक्स जो है ना साइड को, उसको भी तोड़ देती है। तो जब भी उसको तोड़ेगी तो उसको हम लोग कहेंगे हाइड्रोलिक एक्शन। बट कभी कभी ऐसा भी तो होता है दैट वाटर बहुत धीरे धीरे ही बह रही है, बट स्टिल स्टिल तभी भी रॉक्स को तोड़ती है, तब जो होता है ना वो सोल्यूशन होता है। क्यों? क्योंकि वो रॉक शायद कार्बोनेट रॉक्स का बना हुआ है, लाइमस्टोन है ना, इस टाइप के बने हुए रहते हैं ना, तो वो ऑटोमेटिकली सोल्यूबल हो जाते हैं, क्योंकि हमें पता है दैट एटमॉस्फेरिक कार्बन के साथ जो वाटर मिलकर कार्बोनिक एसिड बनाता है, जो कि एक वीक एक्टिव सॉल्वेंट एजेंट है, है ना, और वही उसको सॉल्यूट भी कर लेता है। क्लियर है? तो इससे ये, इससे आप दो ये वर्क्स का समझ गए डिफरेंस। अच्छा, अब होता है एब्रेशन। एब्रेशन क्या होता है? जैसे ये सब देख रहे हो, ये टूल सब क्या देख रहे हो, ये सब बोल्डर्स है, कोबल्स है, पेबल्स है, तो ये सब क्या है, काइंड ऑफ ग्रेवल्स ही है, राइट, है ना। अब अलग अलग साइजेस के होते हैं, तो क्या होता है ना, जब वो ग्रेवल्स भी जब सोचो यहां से टकरा रहा है, कभी इस माने रिवर बेड से टकरा रहा है, कभी रिवर बैंक से टकरा रहा है, तो ये सब जब पत्थर सब टकराएगा ना, तो जैसे आप अगर आप आपके शरीर पर अगर मैं पत्थर मारूं तो लगेगा ना जी, है ना। तो वैसे ही जब ये पत्थर अगर आके डायरेक्ट हिट कर रहा है, तो एक पत्थर हिट किया तो इस जमीन को थोड़ा हर्ट हुआ, दूसरा पत्थर हिट किया फिर जमीन को हर्ट हुआ, तीसरा पत्थर हिट किया, तब क्या हो सकता है, ये जो जमीन है ये टूट भी सकता है थोड़ा या फिर कट भी सकता है, समझ रहे हो। ये लॉन्ग प्रोसेस है ना, अच्छा एक, एक सेकंड, एक मिनट, एक घंटा, एक दिन का नहीं होता है, ये लंबा एक प्रोसेस होता है जो कि एक साल दो साल भी लग सकता है, you never know about it, right. तो देखो यही सबसे क्या हुआ, एब्रेशन हुआ, दैट इज एक पत्थर जब इसको, इस जब को या तो रिवर बेड या फिर रिवर बैंक को you know धीरे धीरे काट रहा है, राइट। और दूसरा हुआ एट्रीशन। एट्रीशन क्या होता है, जब एब्रेशन दैट इज ये पत्थर, सोचो दो पत्थर है, एक पत्थर है ऐसा है, बहुत बड़ा पत्थर है और इसमें बहुत ज्यादा आपका जाके देख रहे हो यहाँ पे बेंड बहुत ज्यादा है, बहुत शार्प एजेस है, ठीक है। मतलब इस पत्थर में जो है एंगुलर, एंगुलरिटी बहुत ज्यादा है, ठीक है। और दूसरा पत्थर है जो कि गोल स्फेरिकल टाइप ऑफ पत्थर है। आप खुद सोचिए स्फेरिकल टाइप ऑफ पत्थर ज्यादा इस, इसके बैंक्स या फिर इसके बेड को इरोड करेगा या यह वाला पत्थर ज्यादा इरोड करेगा, है ना, कॉमन सेंस का बात है, यह वाला पत्थर, ठीक है। अब सोचिए पहला एक ऐसा केस जहां पर ऐसे जो है तीन चार पत्थर ही है, ठीक है, ऐसे एक पत्थर, दो पत्थर, तीन पत्थर, चार पत्थर, चार पत्थर है जो क्या इसको इरोड कर रहे हैं, इसके बैंक या फिर इसके बेड को इरोड कर रहे हैं, राइट। अब ये वाला पत्थर इस पत्थर से टकरा गया, ठीक है, और टकरा के टूट गया और पांच पत्थर बना दिया, तो क्या हुआ, पांच छह सात, है ना, फिर ये भी आपस में दोनों जन टूट गया और ये तीन बना दिया, तो पांच तीन आठ, है ना, मतलब पहले चार पत्थर थे अभी आठ पत्थर हो गए, है ना। तो आठ जब पत्थर हो गया तो क्या होगा, दैट यहां पर जो है ऑफ कोर्स आप खुद सोचिए ना, चार पत्थर पहले इस बेड को या फिर रिवर के बैंक को इरोड कर रहा था, बट अभी वो बढ़कर जो है यह आठ पत्थर हो गया, तो आठ पत्थर ज्यादा इरोड करेगा या चार पत्थर ज्यादा इरोड करेगा? ऑब्वियस सा बात है आठ पत्थर ज्यादा इरोड करता है। बट ध्यान दीजिएगा अभी क्या है, ये जो इरोड जो कर रहा है वो एक जियोलॉजिकल वर्क है, ठीक है, माफ करना इसको मैं मिटा प्रॉपरली मिटा दूंगा तब समझ में आ जाएगा। हाँ, ये क्या है, यह एक जियोलॉजिकल वर्क है। अब जियोलॉजिकल वर्क जो है वह जियोलॉजिकल जो है सरफेस के ऊपर किया जाता है, जो कि ये सरफेस है, ठीक है। अब क्या क्या ये वर्क होती है, एक होती है erosion, एक होता है डिपोजिशन, ये तो मेन है। दैट इज यहां से सोचो इरोड अगर हो रहा है तो आगे में जाके अगर ये रिवर अगर सोचो इधर जा रही है, कहीं ना कहीं तो भैया डिपॉजिट होगा ही, राइट। तो यहां पर erosion एक्टिवेट हो रहा है, बट कहीं ना कहीं ये जब जाके यहां पे आ रहा है तो डिपोजिशन एक्टिवेट हो रहा है। But throughout the process erosion से जो डिपोजिशन हुआ ना, इस प्रोसेस में क्या हो रहा है बीच में ट्रांसपोर्टेशन, दैट इज ये जो मटेरियल है यहां यहां से यहां पर ट्रांसपोर्ट होकर भी आ रहा है, समझ रहे हैं बात। मतलब fluvial landforms जो बनती है वहां पर हम इस टाइप के फीचर्स ऐसे बनते हुए दिखते हैं। नाउ आज के क्लास में दोस्तों इसमें भी और भी एक डेप्थ, बहुत एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिसको हम लोग कहते हैं base level of erosion, उसको हम लोग यहां पर पढ़ते हैं। क्योंकि देखो इसको अगर समझ गए ना, देखो अभी तो हम बेसिक चीज समझ लिए, राइट। अब पहले base level of erosion समझते हैं, क्योंकि base level of erosion क्या होता है इसको अगर प्रॉपरली समझ लिए तो आने वाला जो पूरा ये होल क्लास है इसके जो गहरे गहरे जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको आप अच्छे से समझ जाओगे, क्योंकि वही आपका सिविल सर्विसेज के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि मैं आपको हिंट दूंगा, 2013 में UPSC CSE 2013 में क्लियरली पूछा था व्हाट इज बेस लेवल बताओ, और explain the types of base level. मतलब देखो सिर्फ आपको टाइप्स लिखना नहीं है, आप उसको टाइप्स को एक्सप्लेन भी करना है प्रॉपर वे में, है ना। वही चीज बताया गया है दोस्तों। तो देखो आज के क्लास में हम लोग यही अच्छे से पढ़ते हैं। और हाँ, इसका अगर आपको PDF डाउनलोड करना है तो नीचे में आपको डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे आपको क्लियरली टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखेगा भाई, उस टेलीग्राम चैनल में आप जुड़ जाइए, आपको अच्छे से मिल जाएगा, ठीक है। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब भी, भी कर लीजिएगा, तो इस टाइप के हाई क्वालिटी लेसन्स आपको मिलते रहेंगे अगर आप geography optional का प्रिपरेशन कर रहे हो। क्योंकि इस चैनल का अगर एक भी वीडियो आपने देखना छोड़ डाला, समझ लेना आपने बौद्धिक विकास से नाता तोड़ डाला, तो इसलिए बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जा सकता। ऑलराइट, चलिए डिस्कस करते हैं, शुरुआत करते हैं base level of erosion. देखो नाम क्या है, erosion. erosion तो हम लोग बेसिक समझ गए दैट erosion होता क्या है। अब आ जाते हैं base level, that is erosion के बेस लेवल। दैट इज देखो erosion जो करता है ना, रिवर यूजुअली रिवर चैनल्स करते हैं, जो कि हम लोगों ने देख लिया। अब रिवर चैनल्स जो है ना, एक प्रॉपर उनका मतलब एक इमेजिनरी लाइन होता है, जो कि आप यहां पर देख रहे हो, ये डॉटेड लाइन जो है ना, ये वाला, ये एक इमेजिनरी लाइन है, ठीक है। कोई भी रिवर अगर कोई भी लैंडफॉर्म के ऊपर से बह रहा है तो एक पर्टिकुलर इमेजिनरी लाइन के नीचे वो इरोज, erosion नहीं कर सकता है, राइट। अब ये erosion इन लाइन आप अगर घर में खोदने जाओगे ना अपना जमीन को, आपको वो कोई लाइन दिखेगा नहीं। ये जैसे मैं बार बार बोल रहा हूँ, एक इमेजिनरी लाइन है, राइट, है ना। और ध्यान दीजिएगा, तीन टाइप ऑफ बेस लेवल होता है। एक होता है ग्रांड बेस लेवल, एक होता है टेम्पोररी बेस लेवल, एक होता है लोकल बेस लेवल, ठीक है। आपको जो ये तीनों टाइप है ना, देखो यही तो क्वेश्चन में पूछा क्या था, देखो व्हाट इज बेस लेवल बताओ भैया, है ना, what are the types of base level, और टाइप्स को एक्सप्लेन करने के लिए बोला गया, ठीक है, है ना। तो देखो बेस लेवल क्लियर है, क्या है यह एक लिमिट है जहां तक कोई भी रिवर, कोई भी रिवर चैनल, कोई भी स्ट्रीम चैनल जो है वहां के पर्टिकुलर लोकल लैंडफॉर्म को एक मैक्सिमम डाउनवर्ड लेवल तक ही इरोड कर सकता है। उस लिमिट को हम बेस लेवल ऑफ erosion कहते हैं। क्लियर है। इनफैक्ट नाइनटीन एटी, 1875 को जे डब्ल्यू पॉवेल जी ने भी बोला था दैट एक सी लेवल जो है ना वो grand base level, that is देखो ये एक टाइप है, लेकिन अब मैं पढ़ूंगा, जब मैं पढ़ूंगा ना ग्रांड बेस लेवल क्या होता है, तब आप फिर से इसको देखना इस वाले पॉइंट को, तब आप समझ जाओगे इसका meaning that J W Powell ji ने क्या बोला था 1857 में, दैट एक sea level becomes the grand base level beyond which no dry land can be further degraded, है ना। मतलब ये ड्राई लैंड है, ठीक है, एक ग्रांड लेवल जो भी बताया गया है यहाँ पे, जो भी इमेजिनरी लाइन है जो क्या मैं इमेजिन कर रहा हूं, ये ग्रांड बेस लेवल, इसके नीचे इस पॉइंट में आप erosion नहीं, मतलब आप तो नहीं, मैं बोल रहा हूं ये कोई भी जो रिवर है ना वो erosion नहीं कर सकती है, ठीक है। चलो इसको और भी अच्छे से समझते हैं, क्योंकि अगेन क्वेश्चन में ही पूछा गया भैया explain the types of ground base of the base level. तो ये तो टाइप्स हमने पढ़ लिया, अब एक एक को अगर प्रॉपरली एक्सप्लेन करे, प्रॉपरली समझे, तब ना आपके दिमाग में अच्छे से घुसेगा जी, है ना। तो चलो शुरुआत करते हैं। पहला है grand base level. Grand base level मतलब क्या है? देखो यह अल्टीमेट Base level भी आप इसको कह सकते हैं, या फिर इसको आका कर दो ए के ए, ए के मतलब समझते हो ना, all also known as, also known as general base level भी इसको कहते हैं और इसको अल्टीमेट Base level भी कहते हैं। ये हमें क्लियरली दिख रहा है, यही वाला है जनरल या फिर अल्टीमेट Base level. ध्यान दीजिएगा ये लेकिन परमानेंट होता है, ठीक है। मतलब this grand base level is permanent base level, that is permanent base level further किसके ऊपर में डिसाइड होता है? ये डिसाइड होता है, ये डिपेंड करता है on the position of the sea level. जैसे देखो सी लेवल सोचो यहां पर है, राइट, तो क्या हम देख रहे हैं दैट इस सी लेवल के आधार पर ही ये ग्रैंड Base level डिसाइड हुआ है, राइट। सिमिलरली वही चीज मैंने इसलिए इसको अलग से बनाया है जिससे कि मैं भी आपके सामने ये चीज बना सकूं। अगर हम ये सी लेवल डिसाइड करते हैं, देखो ये सी लेवल नहीं है, ये लेक है या फिर पॉन्ड है बीच में, ये तो मैं एक एक्सेप्शनल केस है, राइट, जो कि हम लोग डिस्कस भी करेंगे आने वाले स्लाइड में, डोंट वरी। बट मैं अभी ये वाले फेज में ले रहा हूं जहां पर ये मीन सी लेवल है, ठीक है, और ये मीन सी लेवल के ही डिफाइन करता है दैट अल्टीमेटली आपका जाके यहां पर जो है ये क्या बोलते हैं, हाँ, ये जो ग्रांड Base level है ना वो क्या होना चाहिए, राइट। और जैसे कि मैंने पहले ही बोला था स्टार्टिंग में, यह कि इमेजिनरी स्मूथ कर्व है लैंड के below, the slope of which gradually decreases. मतलब इस कर्व का बारे में बात बोल रहा है दैट ये इमेजिनरी कर्व का जो स्लोप है ना वो ग्रेजुअली धीरे धीरे डिक्रीज कर जाता है। कैसे भैया? देखो जैसे यहां पर ले लो, राइट, यहां पे स्लोप क्या है? स्लोप क्या होता है यार? टेंजेंट ही तो होता है, राइट। तो यहां पर अगर हम लोग टेंजेंट पकड़े, देख रहे हो इसको टेंजेंट है ना, तो देखो इसका टेंजेंट का देखो एंगल, सॉरी माफ करना, इस टेंजेंट का एंगल देखो कितना है, है ना। अब वहीं पर यहां पर अगर देखेंगे हम, अगर टेंजेंट एक क्रिएट कर दे, ठीक है, तो इसका जो एंगल होगा ये वन एंगल है, ये टू एंगल है, है ना। तो क्लियरली हमें दिख रहा है दैट वन एंगल जो है ये टू दूसरा वाला एंगल से बड़ा है, या फिर हम वाइस वर्सा ये बोल सकते हैं दैट ये दूसरा वाला जो एंगल है, दूसरा वाला जो स्लोप है, ये फर्स्ट वाले स्लोप से छोटा है, राइट। सिमिलरली अगर यहां पर हम लोग एक तीसरा टेंजेंट बनाए ना, तो देखो कुछ ऐसा टेंजेंट बनेगा, ठीक है। अब यहां पर अगर इसका एंगल, एंगल नंबर 3 ले लो तो क्या हम एंगल 3 और भी छोटा दिख रहा है आपको? एब्सोल्युटली छोटा दिख रहा है। और वहीं पर अगर आप इस लास्ट पॉइंट में आ जाओ तो ये तो बिल्कुल टेंजेंट जो है क्या है, ये सी लेवल ही है, है ना। मतलब इस सी लेवल का जो टेंजेंट है, the sea level is a tangent on this smooth curve, क्या हम लोग बोल सकते हैं? और साथ ही साथ क्या हम लोग ये बोल सकते हैं दैट क्योंकि इस पॉइंट में जो ग्रेडियंट है वो ज़्यादा है, एंगल ज़्यादा है as compare to point two, as compare to point three, as compare to point four, इसीलिए हम क्लियरली बोल सकते हैं दैट इस वाले जो इमेजिनरी स्मूथ कर्व है ना, वहां पर एंगल जो है ये ग्रेजुअली डिक्रीज करता है down stream to the seas, ठीक है। ये देखो ग्रेजुअली धीरे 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 डिक्रीज ही किए जा रहा है, इस वो हमें क्लियरली यहां से प्रूफ कर लिया हम लोगों ने, ठीक है। तो यह होता है ग्रांड Base level, समझ रहे हो। और ग्रांड Base level मेनली किसके द्वारा डिसाइड किया जाता है? By the mean sea level, ठीक है। अब आप बताओ तो अगर रिजुविनेशन हुआ तो क्या होता है? अ, आपका या तो लैंड मास ऊपर चला जाता है या तो यह सी लेवल जो है ये नीचे चला गया, गया क्या नहीं नीचे? अब अगर नीचे गया तो आप बताओ ये ग्रांड Base level भी नीचे जाएगा? एब्सोल्युटली नीचे जाएगा जी, है ना। देखो ये सब ट्रिक है, ये सब समझो प्रॉपरली, ठीक है। और यही सब ट्रिक ऐसे ही अच्छे अगर चीज़ें क्लैरिटी कॉन्सेप्ट चाहते हो तो आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप अगर जियो सिर्फ जियोमॉर्फोलॉजी पर, पर, मतलब सिर्फ अगर फिजिकल geography पढ़ना चाहें पेपर 1 का सिर्फ फिजिकल geography पढ़िए। आपको अगर सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन geography पढ़ना है तो उसके लिए भी फैसिलिटीज़ है। सिंपली डाउनलोड कीजिए स्मार्ट रैंकर्स एजुकेशन ऐप, है ना, सब कुछ फैसिलिटी आप लोगों को दिया हुआ है। एनीवेज वो पूरा सिलेबस को कवर करता है प्रॉपर वे में। ऑलराइट, यहाँ अब ये फर्स्ट वाला तो हम लोगों ने देख लिया क्या होता है ग्रांड Base level. अब आ जाता है टेम्पोररी Base level. हमने बताया था ना दैट ये हम लोगों ने लेक जो बनाया ये एक्सेप्शनल केस है। तो वो कौन सा एक्सेप्शनल केस है? यही वाला एक्सेप्शनल केस है। अगर सोचिए, देखो ये तो ग्रांड Base level किसके द्वारा डिसाइड किया जा रहा है? मीन सी लेवल के द्वारा। बट अचानक से सोच लो बीच में लेक आ गया, राइट। अब लेक अगर आएगा तो खुद सोचो ना, ये जो रिवर जो भी यहां से बह रहा है वो क्या इस, इस लेवल तक तो नहीं इरोड करेगा ना। इस लेवल तक अगर इरोड करेगा तो उस लेक को भी उतना डेप्थ कर देगा वो, ठीक है, वो जो कि इवेंचुअली हो सकता है, है ना, इन जियोलॉजिकल पास टाइम पीरियड में अगर आने वाले समय में, ठीक है। बट इन जनरल अगर मैं स्टैटिक स्टैटिक चीजें पकड़ूं, ठीक है, है ना, फॉर दिस टाइम बीइंग, है ना, अभी का टेम्पोरल एनालिसिस मैं कर रहा हूं, है ना, तो अभी के टाइम में अगर देख लीजिए लेक कुछ ऐसा है, है ना, तो लेक अगर है तो ऑफकोर्स रिवर स्ट्रीम जो है ये लेक में ना बह रहा है जी, तो लेक में अगर बह रहा है तो लेक जो है ना यह टेंजेंट बनाएगा, यह जो टेम्पोररी Base level है ना जो कि यहाँ पे हमें दिख रहा है, यहाँ पे एक नया Base level हमें क्रिएट होता हुआ दिखेगा, जो कि अल्टीमेटली ये मेन वाले ग्रांड Base level से मिल जाएगा, वो मैं नहीं बोल रहा हूं, but for this very region, है ना, यह एक टेम्पोररी Base level तो क्रिएट हुआ। क्यों हुआ, क्या फैक्टर है? ऑफकोर्स मिडिल ऑफ लैंडफॉर्म में, है ना, आपका लेक्स या तो दिख रहा है, या तो दूसरा चीज हो सकता है दैट या हार्ड या फिर सॉफ्ट रॉक, अलग अलग लेवल में हार्ड रॉक, अलग अलग लेवल में सॉफ्ट रॉक प्रेजेंस है। जैसे बाई चांस सोच लो अ, यहाँ पे लेक है नहीं, है ना, मैं मान रहा हूँ यहाँ पे एक हार्ड रॉक है, ठीक है, इतना बड़ा हार्ड रॉक है, है ना, ये पूरा हार्ड रॉक ही है, है ना। अब आप खुद सोचो हार्ड रॉक को रिवर क्या काट सकता है? नहीं काट सकता है, राइट, है ना। तो रिवर नहीं काट सकता है तो ऑफकोर्स यहाँ तक तो काटेगा, यहाँ तक तो धीरे काट रहा है, बट जैसे यहाँ पर हार्ड रॉक आ गया वैसे इसका रिवर का काटना बंद हो गया, मतलब काटेगा बहुत टाइम लगेगा, ठीक है, बट ओवरऑल ये जो है ना इसी इसके ऊपर से ही बहते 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 अल्टीमेटली फिर से इसका अपना ग्रेडेड जो, अ, सी आई मीन Base level है वो अटेन कर सकता है, समझ रहे हो। तो यह भी आपको क्लियर हो गया, यह भी क्लियर हो गया, इसी के साथ साथ टेम्पोररी Base level भी क्रिएट हो गया, राइट। तो देखो अभी अगर डिफाइन करने के लिए बोला जाए तो कर सकते हो, आराम से कर सकते हो। Next is local base level. अब लोकल Base level क्या हुआ जी, देखो यहां से सोचो, ये मैं अब देखो ये वाला पिक्चर आप देख पा रहे हो, तो यहां पे देख पा रहे हो सबसे बड़ा वाला स्ट्रीम कौन है, ऑफकोर्स ये वाला है, ठीक है, और ये वाला छोटा स्ट्रीम है, मतलब ये बड़ा कंपनी है, ये छोटा कंपनी है। अब छोटा कंपनी बड़ा कंपनी के साथ अगर मर्ज करेगा तो इस बड़े, इसका कंपनी का नाम क्या रहेगा, ये वाला कंपनी या ये वाला? ऑफकोर्स बड़ा वाला कंपनी ही रहेगा। आप खुद सोचो ना, फेसबुक ने व्हाट्सएप को खरीदा, फेसबुक ने इंस्टाग्राम को खरीदा, है ना। हम तो ये, हम पेरेंट कंपनी किसको बोलते हैं, इंस्टाग्राम को बोलते हैं? नहीं। व्हाट्सएप को बोलते हैं? नहीं। किसको बोलते हैं? फेसबुक को बोलते हैं। क्यों? क्योंकि फेसबुक ने इनको खरीदा है, है ना। तो फेसबुक, ये है फेसबुक, ये है इंस्टाग्राम, ठीक है। तो फेसबुक ने जब इंस्टाग्राम को खरीदा तो अल्टीमेटली ये जो बाद में हम उसको फेसबुक के नाम से ही बोलेंगे दैट फेसबुक ने खरीदा है, ठीक है। मतलब मेन चैनल का नाम फेसबुक ही रहेगा। दो ये तो एक नॉर्मल चैनल का नाम इन जनरल मैं बोलता हूँ। और ये वो वाला सिचुएशन में जब दो रिवर स्ट्रीम कॉन्फ्लुएंस कर रहे हैं, है ना, ये एक पहला रिवर स्ट्रीम, दूसरा रिवर स्ट्रीम। अब ये खुद सोचो दैट ये मास्टर रिवर स्ट्रीम है, ठीक है, मतलब ये वाला, ये वाला मास्टर रिवर स्ट्रीम है वन, है ना, और ये वाला जो है कोई ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। अब ये वाला ट्रिब्यूटरी आप खुद सोचो, सोचो कोई हैंगिंग वैली से आ रहा है या फिर बहुत सारे ऊंचे एल्टीट्यूडनल रीजन से आ रहा है। अब ऊंचा एल्टीट्यूडनल रीजन से आएगा तो इसके पास क्या हम बोल सकते हैं दैट काइनेटिक एनर्जी बहुत रहेगा, है ना, इरोजिव पोटेंशियल बहुत ज़्यादा रहेगा। अब जहां पर इरोजिव पोटेंशियल रहता है तो क्या हम लोगों ने पहले डिस्कस किया था दैट वहां पर जो है वी शेप्ड वैलीज का फॉर्मेशन ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि वहां पे डाउनवर्ड erosion जो है वो ज़्यादा होता है as compare to lateral erosion. क्योंकि देखो ये मास्टर रिवर स्ट्रीम है, मास्टर रिवर स्ट्रीम में लैटरल erosion धीरे धीरे डोमिनेट होना है, राइट। बट यहां पर जो है क्योंकि ये ज़्यादा जुवेनाइल है तो इसीलिए यहां पर जो है ना इस वाले सेकेंड वाले स्ट्रीम में आपका डाउनवर्ड erosion ज़्यादा डोमिनेट है। अब डाउनवर्ड erosion अगर सोचो यहां पे डोमिनेंट है, मतलब इसका Base level अगर हम लोग बनाए टेम्पोररी तो वो ज्यादा नीचे तक डाउनवर्ड करने की पोटेंशियल रखता है ना जी, एज कंपेयर टू इसका Base level. समझ रहे हो, क्लियर है? क्यों? क्योंकि यहां पर तो लैटरल erosion डोमिनेट भी हो रहा है, बट यहां पर अभी भी यूथफुल स्टेज में है और अभी भी वी शेप्ड वैलीज का फॉर्मेशन हो रहा है, इसीलिए यहाँ पर का जो इसका जो Base level है, इसका जो अपना लोकल Base level है वो ज़्यादा है इस रिवर स्ट्रीम का as compare to this master river stream. तो सोचो अचानक से यह वाला ट्रिब्यूटरी स्ट्रीम अगर इस मेन रिवर के साथ कॉन्फ्लुएंस हो जाए तो यहाँ पर जो पानी है उसका तो धार रहेगा, बहुत ही ज़्यादा धार रहेगा, राइट। तो उतना ही काइनेटिक एनर्जी, उतना ही erosive potential of this valley river channel will get mix to river channel one, ठीक है। तो आप बताओ इस रिवर में सोचो पहले इसका जो आपका Base level था वो इतना था, ठीक है। अचानक से जब ये जब ऐड हो जाता है तो अब इसका Base level क्या नीचे जाएगा? क्यों? ऑब्वियस सा बात है, क्योंकि इसका इरोसिव पोटेंशियल बहुत ज्यादा है, इसका नीचे में अपरदन करने की क्षमता जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं, ठीक है, वो पोटेंशियल बढ़ गया। तो ऑब्वियस सा बात है दैट यह ज्यादा से ज्यादा नीचे डिग्रेड कर सकता है, इसीलिए ये जो है ना लोकल लेवल में ही मिलेगा। भले ही आप आगे चले जाओगे ना तो आगे धीरे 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 वो मैनिपुलेट हो जाएगा और अल्टीमेटली ग्रांड Base level के साथ वह मिल जाएगा। मतलब इसी के साथ ग्रांड Base level है ना, टेम्पोररी Base level और लोकल Base level, इस तीनों को आप समझ गए है ना। तीनों को अगर आप समझे तो क्या आप इस बेस इस वाले क्वेश्चन को अभी अटेम्प्ट कर सकते हो? क्या आपको पंद्रह नंबर मिल सकता है? अगर अटेम्प्ट कर सकते हो तो नीचे आओ कमेंट सेक्शन में, अगर आपने कुछ सीखा है अभी, है ना, कमेंट सेक्शन में आओ, नीचे में कमेंट करो, है ना। कमेंट क्या करोगे आप, इसका आंसर को कमेंट करो, जो मैंने समझाया अभी तक जितना समझे हो सीखो यार, कुछ सीखो, है ना। भले ही आप, मैं समझ रहा हूं आप डायग्राम यहां पर कमेंट सेक्शन में नहीं लिख सकते हो, कमेंट सेक्शन में अगर डायग्राम लिखना होगा ना तो एक काम करो, नीचे में आओ, किसी को अगर आंसर इसका चेक ही करवाना है, चलो एक आप लोगों के लिए बहुत अच्छा ऑफर है, आंसर अगर चेक करवाना है ना, नीचे में आप, अ, वो, आप लिंक देख पा रहे हो, या तो आप हमारे ऑफिशियल नंबर पे अपना आंसर को सेंड करो हमें पीडीएफ बनाकर, या फिर नीचे में कमेंट करो, राइट, है ना। तो वहां पे हम देखते हैं दैट चलो आपने कितना समझा है, राइट। तो चलो दोस्तों इसी के साथ ये यहीं पे क्लास समाप्त होता है, मिलते हैं आप सबका साथ नेक्स्ट क्लास में। Till then bye bye, take care and thank you, thank you for listening to this whole video, thank you very much.